दोस्तों, आज की इस कहानी का शीर्षक है टाइम पास। दोस्तों, आपने यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आए तो लिखे ज़रूर करना। मेरा नाम है प्रभाकर गुप्ता। पोपट काका सरकारी ऑफिस से रिटायर हो चुके थे। रिटायर होकर भी अच्छे खासे दो साल हो गए थे। पोपट काका को न फिल्म टीवी देखने में रुचि, न अखबार किताबें पढ़ने में इंटरेस्ट। इसलिए रिटायरमेंट के बाद पोपटलाल टाइम पास कैसे करता है, ये एक बड़ा पेचीदा सवाल उनके दोस्त के सामने खड़ा हुआ पड़ा था। अबे पोपट, तुझे न कोई शौक, न पढ़ने की आदत, न फिल्म टीवी में रुचि, न ही ध्यान अध्यात्म में इंटरेस्ट। रिटायरमेंट के बाद आखिर टाइम पास करता कैसे है रे तू? बताता हूँ। कल की ही बात है, पोपटलाल ने शंका निवारण करना आरंभ किया। मैं और श्रीमती जी गए थे बाजार में अशरफीलाल ज्वेलर्स के शोरूम पर। अंदर जाकर केवल पांच ही मिनट में बाहर आ गए। बाहर आकर देखते हैं तो क्या, दुकान के सामने पार्क की हुई कार के पास ट्रैफिक पुलिस का सिपाही खड़ा हुआ था, हाथ में चालान बनाने के लिए रसीद बुक लिए। हम दोनों थोड़ा घबरा गए, उसके पास जाकर विनती करने लगे, भैया मुश्किल से पांच मिनट के लिए ही शोरूम में गए थे, छोड़ दो ना भाई इस बार। तो वह कहने लगा, सभी लोग हर बार ऐसा ही बोलते हैं, खुद की गलती मानता ही नहीं कोई। एक बार हजार रुपए की रसीद कटेगी तभी अगली बार गलती नहीं होगी। ऐसा नहीं है, हम मानते हैं हमसे गलती हुई है, आगे से ऐसा नहीं होगा, और हजार रुपए भी बहुत ज्यादा होते हैं। हम तो रिटायर्ड कर्मचारी हैं, हमारे सफेद बालों की ओर तो देख लो। लाखों की गाड़ी चला रहे हो, बड़े बड़े शोरूम पर खरीदारी कर रहे हो, कानून तोड़ते हो, फिर भी हजार रुपए आपको ज्यादा लग रहे हैं। चलिए, बुजुर्ग होने के नाते इस बार सिर्फ दो सौ रुपए लेकर छोड़ देता हूँ। उन दो सौ रुपयों की रसीद मिलेगी? मैंने मासूमियत से पूछ लिया। पोपट काका बता रहे थे। तभी हवलदार मेरे ऊपर भिनक गया। ओ काका जी, रसीद चाहिए तो हजार की ही बनेगी, दो सौ की कोई रसीद वसीद नहीं मिलेगी। ऐसे कैसे? पैसे देने पर रसीद नहीं दोगे क्या? नियम कायदे से होना चाहिए कि नहीं सब कुछ? सीधे सीधे बोलो ना कि तुमको रिश्वत चाहिए। मेरे यह बोलते ही वो और भड़क गया। अच्छा, ये बात है।
मैं सोच रहा था, बुजुर्ग लोग हैं, चलिए अब तो सारे नियम कायदे बताता हूँ। हवलदार ने अब रौद्र रूप धारण कर लिया। अब वह हाथ धोकर गाड़ी के पीछे पड़ गया। एक मिरर टूटा हुआ है, पीछे वाली नंबर प्लेट सही नहीं है। करते करते मामला तीन चार हजार तक पहुंच गया। ये तो काफी बढ़ता ही जा रहा था। यह देखकर मैंने पत्नी से कहा, जरा तुम बोलकर देखो, शायद तुम्हारी बात मान जाए। लेकिन वह हवलदार कुछ भी सुनने को राजी नहीं था। मुझे नहीं चाहिए आपके दो सौ रुपये, अब तो रसीद ही कटेगी। अगले आठ दस मिनट यही सब चलता रहा। वह उसे समझाने की कोशिश करती रही और वो दिलजला सिपाही रसीद फाड़े बिना मानने को तैयार नहीं था। पोपट काका बताते जा रहे थे, अरे बाप रे, दो सौ रुपये बचाने के चक्कर में इतनी बात बढ़ गई। फिर क्या किया आप लोगों ने? दोस्त ने सवाल किया। कुछ नहीं, तभी हमारी बस आ गई, उसमें सवार होकर घर लौट आए। फिर गाड़ी, वो चालान और रसीद का क्या हुआ? और वो हवलदार दोस्त को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो गाड़ी वाला जाने और हवलदार जाने, हमें क्या? गाड़ी हमारी थी ही नहीं, हम तो बस से गए थे। तुम अभी पूछ रहे थे ना, टाइम पास कैसे करते हो, वही बता रहा था। हम बस में चढ़े तब उस हवलदार का चेहरा देखने लायक था, जैसे इस समय तुम्हारा चेहरा देखने लायक हो गया है, बिल्कुल वैसा ही। पोपट काका निर्विकार रूप से बोले और टाइम पास के लिए नया कस्टमर खोजने निकल पड़े।